नमस्कार किचन सेफ मास्टर में आप सभीका बहुत स्वागत है आज हम बहुत ही सस्ति कूलफी की रेश्पी लेकर आया है हैं यह कूलफी हमने उसमें हम इस दूद को डाल देंगे बहुत ही आसान रेस्पी है आप किसी भी बक्त में इसकी बना सकते हैं और इसमें हम डालेंगे दूद चमर्स आरा रूट का पाउडर और इसे हम अच्छी तरह सी मिक्स करेंगे अभी हमने दूद को गैस पर नहीं चराया है और आप देख सकते हैं एक कप दूद से इतनी सारी पुलफी बनाएंगे कि आप सोच भी नहीं पाएंगे कि इतनी सारी पुलफी कैसे बन दें और इसी बक्त में हम इसमें डाल देंगे अब इसे हम गैस पर चरह कर थोड़ा सा बॉइल करेंगे तो दूर को हम गैस पर लग दी है आप सोच रहे होंगे इसमें हम बहुत सारी चीनी डाले है इसलिए डाले हैं क्योंकि हमें कुर्थी तो ज्यादा बनानी है तो देखिये हमें कैसे कुर्थी ज्यादा बनानी है इसलिए मैंने चीनी की क्वैंटिटी उसी हिसाब से डाला है तो पहले इस दूद में उबाया लाने देते हैं नहीं आपको ज्यादा गैस लगेगी और नहीं ज्यादा मेहनर और नहीं सामगी बहुत ही कम सामान में ये कुर्थी बनकर रेडी हो जाएगी तो देखिए दूद अरारोट पाउडर हमारे तयार हो गए है अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देते हैं और इस मिश्रल को हम ठंधा कर लेते हैं तो देखिए दोस्तों ये मिश्रल जो है हमारी अच्छी तरह से ठंधी हो गई है और अब हुम क्या करेंगे इसमें डालेंगे एक गटोरी दूद की मलाई और मलाई डालने के बाद एक थाली में हम बर्ख ले रखे उस पर रखकर इसे हम अच्छी तरह से फेंटेंगे दिखे कितने क्रीमी दिख रही है और बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में ये बनने भी वाले है अब इस जगह पर हम फ्लेवर के लिए थोड़ी सी लाची डाल देंगे ये बिल्कुल ओप्शनल है तो देखे मिस्रन हमारा रेडी हो चुका है अब हम एक प्लास्टिक का डबा लेंगे और इसमें हम सारे मिस्रन को डाल देंगे तो देखे ये हमारी तयार हो गई है कुलफी की अब हम से क्या करेंगे इसमें अब हम से क्या करेंगे इसमें अच्छे से कवर करना है नहीं तो इस पर आइस आ जाएंगे और इसको हम 8 घंटे के लिए अपने फ्रीजर में रख देंगे तली 8 घंटे हो गए है अब हम अपने आज क्रिम को चेक कर लेते हैं तो देखे अब हम इस आज क्रिम को काट देते हैं तो देखे हमारी आइस क्रिम कितनी अच्छी जमी है आप लोग भी इस ट्रिक से आइस क्रिम जमाईएगा सस्ते में बहुल ज़्यादा आइस क्रिम बनेगा तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राब कर दिजिएगा थेंक्यू कर दो वीडियो